श्रीगुरुभ्यो नमः। मित्राणि, अद्य वयं सूक्तयः अयं पाठं पठामः। सूक्तयः अत्र विद्यमानाः श्लोकाः तिरुक्कुरल् अस्मात् ग्रन्थात् सङ्गृहीताः सन्ति। तिरुक्कुरल् अयं ग्रन्थः तमिलभाषायां विद्यते। तमिलभाषायां लिखितः अयं ग्रन्थः दक्षिणभारतीयानां कृते वेदवत् वर्तते। अर्थात् तत्र जनाः एनं ग्रन्थं वेदम् इति मन्यन्ते। अत्र जनानाम् एतादृशी श्रद्धा अस्माभिः द्रष्टुं शक्यते। तिरुक्कुरल् अस्य लेखकः स्वामी तिरुवल्लुवरः सन्ति। एते आचार्याः अस्य ग्रन्थस्य त्रिधा विभागं कृतवन्तः। तत्र धर्म, अर्थ, काम एते त्रयः विभागाः वर्तन्ते। त्रिषु विभागेषु विभक्तोऽयं ग्रन्थः तत्र धर्मार्थ कामप्रतिपादकः विद्यते। अत्र काश्चन श्लोकाः सङ्गृहीताः सन्ति। येषां श्लोकानां मानवजीवने महती उपयोगिता भवति। यथा सुभाषित श्लोकाः भवन्ति, तथैव अत्रापि मानवजीवनोपयोगीनि प्रतिपादकानि यानि तत्त्वानि सन्ति, तानि तत्त्वानि अत्र निरूपितानि। वयम् अत्र त्रिंशदधिक त्रयोदशशतं श्लोकेषु ये मुख्यश्लोकाः अथवा दृष्टिमात्रेण येषां जीवने महत्त्वं वयं प्राप्तुं शक्नुमः, येषाम् आचरणं कृत्वा वयं स्वस्य जीवनम् उन्नतीकर्तुं शक्नुमः, ते श्लोकाः अत्र विद्यन्ते। तान् श्लोकान् वयं पठामः।
तत्रादौ प्रथमः श्लोकः विद्यते, पिता यच्छति पुत्राय बाल्ये विद्याधनं महत्। पितास्य किं तपस्तेपे इत्युक्तिः तत्कृतज्ञता। अस्य श्लोकस्य अन्वयः इत्थमस्ति। पिता पुत्राय बाल्ये महत् विद्याधनं यच्छति। अस्य पिता किं तपः तेपे इति उक्तिः तत्कृतज्ञता। अस्ति। अस्ति यह क्रिया अध्याहार करते हैं। अस्ति का अर्थ होता है है। श्लोकों में या गद्य खंडों में जहाँ पर क्रिया का निदर्शन नहीं होता, क्रिया दिखाई नहीं पड़ती, वहाँ पर अस्ति क्रिया का अध्याहार किया जाता है। पिता यच्छति पुत्राय इस श्लोक के माध्यम से पिता के महत्व को तिरुवल्लुवर स्वामी दर्शा रहे हैं। कहते हैं कि बाल्यावस्था में हर पिता अपने पुत्र को उन्नत शिक्षा देना चाहता है। उसके मन में एक सपना होता है कि हमारा पुत्र पढ़ लिख करके अमुक क्षेत्र में नाम कमाए। तो बाल्यावस्था से ही कोई भी बालक बड़ा होकर के एकाएक महान नहीं बनता। जैसे घड़े का निर्माण होता है तो उसका निर्माण जब पक जाता है उस समय कहें घट बन गया, वह उसकी अंतिम अवस्था होती है। किंतु जिस दिन मिट्टी का आनयन होता है, मिट्टी को गीला करते हैं, उसका स्तर किस तरह का बना है, साथ-साथ उसकी क्वालिटी क्या है, फिर वो जब घट का निर्माण होता है, उस निर्माण के समय उसकी प्रक्रिया क्या होती है और किस शेप में वो बन रहा है, ये मायने रखता है। वैसे ही व्यक्ति के व्यक्तित्व का निर्माण भी बाल्यावस्था से ही प्रारंभ हो जाता है। व्यक्तित्व का निर्माण एक दिन की स्थिति नहीं है। एक दिन में या एक वर्ष में किसी व्यक्ति का व्यक्तित्व कभी निर्मित नहीं होता। उसके लिए संपूर्ण जीवन लगाना पड़ता है और वह आरंभ बचपन से होता है, बाल्यकाल से होता है, जिसका श्रेय माता-पिता को जाता है।
तो माता-पिता बालक को ऐसी शिक्षा देते हैं, ऐसे संस्कार देते हैं जिससे वह आने वाले समय में एक अच्छा नागरिक बनेगा या एक मध्यम स्तर का नागरिक बनेगा अथवा अधम स्तर में जाएगा, सामान्य में रह जाएगा। ये उसी समय से प्रक्रिया प्रारंभ हो जाती है। इस श्लोक में पिता यच्छति पुत्राय बाल्ये विद्याधनम महत्, महत विद्याधनम यच्छति। कह यच्छति? पिता। पिता पुत्राय अर्थात पुत्रस्य कृते, पिता अपने पुत्र के लिए, बाल्ये अर्थात बाल्यकाल में, महत विद्याधनम यच्छति, जो सबसे बड़ा धन है वह धन है विद्याधन। विद्या ऐसा धन है जिसके लिए शास्त्रों में कहा गया है विद्याधनम सर्वधनम प्रधानम, अर्थात विद्या रूपी जो धन है वो सभी धनों में प्रधान धन है। जो हीरक, सोना, चांदी, मौक्तिक, इन सबसे बढ़कर के विद्याधन है। क्यों? क्योंकि विद्या के द्वारा ये सारे लाए जा सकते हैं और असीमित रूप में लाए जा सकते हैं, जिसकी कोई सीमा ना हो। हीरा, मोती, सोना, ये जो रत्न जवाहरात हैं, इनसे विद्या खरीदी जाए ऐसा संभव नहीं हो पाता। बहुत धन रखने के बाद भी वह व्यक्ति विद्या का उस प्रकार से अर्जन नहीं कर पाता है जो एक पूरी तत्परता से लगा हुआ जिज्ञासु अध्ययन कर पाता है। इसलिए कहते हैं विद्वान सर्वत्र पूज्यते। विद्वान अर्थात विद्यावान जो व्यक्ति होगा, ज्ञानवान जो व्यक्ति होगा, वह सर्वत्र पूज्यते। सर्वत्र अर्थात संपूर्ण देश में, देश का तात्पर्य क्षेत्र है यहाँ, चाहे वह एक संज्ञा से अभिहित एक सीमा के अंदर का देश हो या सीमा के बाहर जिसे हम विदेश कह देते हैं, वह भी देश के अंतर्गत आता है। तो विद्वान सर्वत्र पूज्यते का तात्पर्य हर जगह उस विद्यावान व्यक्ति की पूजा होती है, गुणवान व्यक्ति की पूजा होती है। अतः बाल्यावस्था में ही पिता के द्वारा प्राप्त जो विद्या रूपी धन है वह धन सर्वोत्तम धन है। अगली पंक्ति में कहा गया पितास्य किम तपः तेपे इत्युक्तिः तत्कृतज्ञता।
यहाँ पुत्र की कृतज्ञता को दिखाया गया। यदि कोई पिता अपने पुत्र को इस प्रकार का धन देता है और यह धन प्राप्त करने के पश्चात लोग कहें कि इसके पिता ने इसे क्या नहीं दिया, अर्थात सब कुछ दे दिया। जीवन जीने के लिए जो सबसे आवश्यक तत्व हैं, उनमें विद्या भी एक तत्व है। इसी को ध्यान में रख करके भारत सरकार ने शिक्षा को भी मौलिक अधिकार के अंतर्गत रखा। 2009 में संविधान के अंतर्गत एक संशोधन हुआ और उसमें यह जोड़ा गया कि शिक्षा भी मौलिक अधिकार है, जीवन जीने का अभिन्न अंग है। इसके द्वारा ही हम अपने जीवन को उन्नत से उन्नत स्तर तक ले जा सकते हैं। तो दूसरी पंक्ति में हमने देखा, पितास्य किम तपः तेपे, जिसके पिता ने अपने पुत्र को बाल्यावस्था में विद्या रूपी धन दिया, उसके पिता ने कौन सा तप नहीं किया। अभिप्राय यह है। तेपे यह क्रियापद तप धातु का लिट लकार का है, जो अदृष्ट अथवा जो दृष्टिगोचर नहीं है, ऐसी भूतकालिक क्रिया के लिए प्रयोग होता है। तो यहाँ पर पिता से किम तपः तेपे, अस्य पिता किम तपः न तेपे, उसके पिता ने ऐसा तप कौन सा तप नहीं किया, अर्थात जिसने अपने पुत्र को बाल्यावस्था में विद्यारूपी महान धन दे दिया, उसके पिता ने बड़ा से बड़ा तप किया है। अब अंतिम पंक्ति जरा देखिए, ये और ही अच्छी पंक्ति है। इसमें कहते हैं इत्युक्ति तत्कृतज्ञता। यह जो उक्ति है, यह जो कथन है, अगर कोई पुत्र स्वीकार करता है कि हमारे पिता ने हमें विद्या रूपी धन दे करके बहुत बड़ा उपकार किया हमारे ऊपर, ऐसा स्वीकार करने वाला जो पुत्र है वह उसकी कृतज्ञता है अपने पिता के प्रति, वह कृतज्ञ है न कि कृतघ्न। वह यह नहीं कहता कि अनायास हमारा जन्म हो गया है, अनायास ही हम इतने बड़े हो गए हैं, या अनायास ही हमको सब कुछ मिलता जा रहा है। वास्तव में अनायास कुछ होता नहीं है। सब कुछ करने के लिए एक प्रक्रिया होती है, एक फ्रेम है, जिस क्रम में चल करके व्यक्ति अपनी उन्नति करता है और एक अच्छी स्थिति प्राप्त कर पाता है, अच्छी स्थिति को पा करके जीवन में जी पाता है। तो ऐसा भाव रखने वाला जो पुत्र है वह अपने पिता के प्रति कृतज्ञ है। तात्पर्य यह हुआ, इसमें हमें कई शिक्षाएँ मिलती हैं कि पिता बाल्यावस्था में विद्यारूपी धन अपने पुत्र को दे, यह हर पिता का कर्तव्य है। हर एक पिता अपने पुत्र को बाल्यावस्था में विद्यारूपी धन दे और बड़े होकर के वो पुत्र अपने पिता के प्रति कृतज्ञ रहें, कार्तज्ञ प्रकट करें, कृतज्ञता के भाव से उनकी सेवा में भी तल्लीन हो, ऐसी हमें इससे शिक्षा मिलती है। यह स्वामी तिरुवल्लुवर रचित जो ग्रंथ तिरुक्कुरल है उसकी सूक्ति हम पढ़ रहे हैं। दूसरा श्लोक है, अवक्रता यथा चित्ते तथा वाचि भवेद यदि तदेवाहुः महात्मानः समत्वमिति तथ्यतः। यह प्रसंग कुछ अलग है। इस श्लोक का अन्वय हम इस प्रकार देखेंगे। चित्ते यथा अवक्रता तथा यदि वाचि भवेत् तदेव महात्मानः तथ्यतः समत्वम इति आहुः। अन्वय श्लोकों के अर्थ को अच्छी प्रकार से समझने के लिए हम करते हैं। तो श्लोक का अर्थ समत्व बुद्धि, अर्थात आपने समता कई बार सुना होगा, या समानता या सामान्य, ऐसे कई शब्द सुने होंगे जो बराबरी के अर्थ को कहते हैं, जो भेद बुद्धि को हटाने के लिए प्रयोग किया जाता है, यह ऐसा शब्द है। इसी के बारे में यहाँ आचार्य कह रहे हैं, अवक्रता यथा चित्ते, चित्ते अर्थात मनसी, मन में, अवक्रता, वक्रता का अर्थ होता है टेढ़ा होना, वक्र माने टेढ़ा, और वक्रता जो टेढ़ेपन का स्वभाव है वह है वक्रता, और उस वक्रता का अभाव नहीं होना अवक्रता, अर्थात ऋजुता, सरलता, टेढ़ेपन का अभाव। तो अवक्रता यथा चित्ते तथा वाचि भवेद यदि, जिस प्रकार से चित्त में, मन में किसी व्यक्ति के अवक्रता होती है, ऋजुता होती है, सरलता होती है, तो जिस प्रकार से चित्त सरल है, मन का अंतःकरण सरल है, शुद्ध है, उसी प्रकार के भाव तथा वाचि भवेद यदि, यथा चित्ते अवक्रता अस्ति तथैव अवक्रता यदि वाचि आगच्छेत। वाची का अर्थ है वाणी में। वाक वाग वाचौ वाचः, वाच शब्द है। इस वाच शब्द का अर्थ होता है वाणी, और वाच शब्द के सप्तमी एक वचन में रूप होगा वाची, अर्थात वाणी में। तो जिस प्रकार से चित्त में अवक्रता होती है, सरलता होती है, वही सरलता यदि वाणी में आ जाए, मन और वाणी दोनों में साम्य आ जाए, दोनों में समानता आ जाए, तदेवाहुः, तदेव उसी को कहा गया है, तत् एव वही महात्मानः तथ्यतः समत्वम इति आहुः। महात्मानः संत पुरुषाः विद्वांसः, महात्मानः से हम इस प्रकार समझ सकते हैं कि जो विद्वान लोग हैं, जो विवेकी पुरुष हैं, उन लोगों ने तथ्यतः वस्तुतः, तथ्यतः का अर्थ है वस्तुतः वास्तविक रूप में उसी को समत्व कहा है, अर्थात वही समत्व है। इसको ऐसे और सरल प्रकार से समझ सकते हैं कि जो मन में है उसे बोल देना, मन में कुछ और भाव रखना, बाहर कुछ और बोलना, ये दो भाव हो गए, एक रूपता नहीं हुई। और अगर एक रूपता नहीं है तो साम्यता, समत्व या समानता नहीं आएगी, फिर हम उसे समत्व नहीं कह सकते, क्योंकि दो भाव हो गया, वो तो द्वैत हो गया। इसलिए वाणी और कर्म या मन में जो विद्यमान है वह और वाणी के द्वारा व्यक्त होकर के कर्म में परिणति, दोनों अगर दो ना रह के एक हो जाते हैं तो वह समत्व है, वह समानता है जो हमें अपनी वाणी में रखना चाहिए। आप देखते हैं बहुत बड़ी-बड़ी बातें लोग करते हैं और केवल वो बात करते हैं, जब कार्य करने की अवस्था आती है तो वो पीछे हो जाते हैं और उसको ऐसा कह देते हैं कि वो तो ऐसे ही था, आकृष्ट करने के लिए था, लोगों के मन को अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए था। तो वो बातें केवल बातें रह जाती हैं।
ऐसी बातों का कोई मायने नहीं होता। वो लोलुपता हो जाती है, लोक लुभावन हो जाता है, वह समत्व नहीं। आजकल ऐसा एक दौर चल गया है, उसको लोग समानता समानता का एक गुंजायमान नारा दे करके और असमत्व दिखाते रहते हैं, लेकिन वास्तव में शायद उन्हें पता नहीं है कि तथ्यतः समत्व क्या है। उन्हें ये श्लोक जरूर पढ़ना चाहिए कि वा, वाची पुनश्च चित्ते, चित्त और वाणी दोनों में साम्यता हो जाना, दोनों से एक आवाज निकलना वास्तव में समानता है, वास्तव में समत्व है जो हमें अपनाना चाहिए। अगर यह हमारे जीवन में होता है तो समाज की बहुत सारी दुर्व्यवस्थाएं दूर हो जाएंगी। इसी क्रम में हम अगला श्लोक पढ़ेंगे। त्यक्त्वा धर्म प्रदाम वाचम परुषाम योऽभ्युदीरयेत् परित्यज्य फलम पक्वम भुंक्ते पक्वम विमूढ़धीः। यहाँ पे धर्मयुक्त वाणी के विषय में बताया गया है। धर्म प्रदाम वाचम त्यक्त्वा अर्थात धर्म को प्रदान करने वाली वाणी को त्याग कर। यह, यह कश्चित पुरुषः, यह उपलक्षण है, या कस्काचित स्त्री, यह से यहाँ संबोध्य है कोई भी। परुषाम योऽभ्युदीरयेत, परुषाम अर्थात कठोराम, यह अभ्युदीरयेत, यह वदति, यह उच्चारयति। परित्यज्य फलम पक्वम फलम परित्यज्य, वह पक्व अर्थात पका हुआ, पक्वम फलम परित्यज्य पके हुए फल को छोड़ करके, त्याग करके, विमूढ़धीः अपक्वम भुंक्ते, ऐसा विमूढ़धीः अर्थात यह मूढ़मति, मूढ़धीः अपक्वम भुंक्ते। इसका तात्पर्य हमें ऐसे समझना चाहिए जैसे किसी के पास टोकरी में दो तरह के फल हों, एक कच्चा फल रखा है और एक पका हुआ फल है।
और अनजान वशात वह पके हुए फल को त्याग करके कच्चे फल को खाता है, तो वह जो अपरिपक्व फल है उसको खाना, पके हुए फल का त्याग करना कहाँ तक उसकी बुद्धिमानी मानी जाएगी। कहने का अभिप्राय यह है, हर व्यक्ति के पास संसार में जो भी प्राणी है सबके पास दो प्रकार की वाणी है। एक वाणी है मृदु, सहज, सरल, प्रेममयी वाणी, जिसे हम सहजतापूर्वक अच्छे से बोलते हैं, प्यार से बोलते हैं। दूसरी वाणी है कठोर, नाराजगी से भरी हुई, क्रोध में, आवेश में तर्जना करती हुई वाणी। दोनों का प्रयोग करना हमारे बस में है, हम जैसा चाहें वैसा बोल सकते हैं। अब निर्णय हमारे हाथ में है, निर्णय आपके हाथ में है कि आप किसका प्रयोग करते हैं। जिस तरह से कच्चे फल का प्रयोग ना करते हुए हमने उसकी प्रतीक्षा की, वैसे ही कठोर वाणी को हर समय प्रतीक्षा में रखना चाहिए, उसको कभी आने नहीं देना चाहिए। हर समय वह वेटिंग में ही रहे, कभी प्रकट ना हो। और प्रेममयी वाणी को सरल, सहज और मृदु वाणी को सदा प्रयोग में रखना चाहिए, उसे कभी वेटिंग में नहीं जाने देना चाहिए। यही अभिप्राय इस श्लोक का है। इसी क्रम में अगला श्लोक है, विद्वांस एव लोकेस्मिन् चक्षुष्मन्तः प्रकीर्तिताः, अन्येषां वदने ये तु ते चक्षुर्नामनी मते। इस श्लोक का अन्वय इस प्रकार है। अस्मिन् लोके विद्वांसः एव चक्षुष्मन्तः प्रकीर्तिताः, अन्येषां वदने ये ते तु नामनी चक्षुर्मते। इस श्लोक के द्वारा विद्वत्ता की महत्व को, उसके महत्व को बताया गया है कि विद्वत्ता क्या है और वह हम सब के लिए क्यों आवश्यक है।
आपने कई बार तृतीय नेत्र की बात सुनी होगी, तीसरा नेत्र होता है। शास्त्रों में मनुष्य के लिए भी तीसरे नेत्र का विधान बताया गया है कि मनुष्य के पास भी तीसरा नेत्र होता है। आजकल आप आ, कैमरे को तीसरे नेत्र के रूप में देखते होंगे ज़रूर, और कहा भी जाता है थर्ड एम्पायर क्रिकेट में हम देखते हैं ना, उसके पास तीसरा होता है। लेकिन शास्त्रों में तीसरा नेत्र मनुष्य के पास है ऐसा बताया गया, और उसे कहते हैं ज्ञानम तृतीयम मनुजस्य नेत्रम। दो नेत्र हमें सहज प्राप्त होते हैं, प्रकृति ने दिए हैं, और तीसरा नेत्र जो है वह ज्ञान का है। ज्ञानम तृतीयम मनुजस्य नेत्रम, मनुज का जो तृतीय नेत्र है वह तृतीय नेत्र है ज्ञान। ज्ञान के द्वारा व्यक्ति जो प्रत्यक्ष नहीं है, जिन चीजों को हमारी ये दो आँखें नहीं देख पा रही हैं, उन चीजों को भी मनुष्य जान पाता है, समझ पाता है, जो सबके पास होना चाहिए। अगर नहीं है तो कहीं न कहीं जीवन में किसी न किसी मोड़ पर अभाव महसूस होगा, पता चलेगा कि काश हम ये जान रहे होते या यह चीज हम समझ रहे होते तो वह आज मेरे काम में आता। तो यहाँ इस श्लोक में कहते हैं अस्मिन लोके, इस लोक में, इस संसार में, अस्मिन अर्थात इस, इस संसार में विद्वांसः एव चक्षुष्मन्तः, विद्वान लोग जो हैं वही आँख वाले माने जाते हैं। चक्षुष्मन्तः अर्थात नेत्रवन्तः, नेत्रवान माने जाते हैं, जो विद्वान हैं, जिनके पास विद्या है, ज्ञान है। यदि ज्ञान नहीं है तो शायद एक नेत्र से वो कम हैं। जो दिखाई पड़ने वाले दो नेत्र हैं यही उनके पास हैं, तीसरा नहीं है। तो अस्मिन् लोके विद्वांसः एव चक्षुष्मन्तः नेत्रवन्तः प्रकीर्तिताः कथिताः कहे गए हैं। क्यों कहे गए हैं? क्योंकि ज्ञान ऐसी एक हमारे पास शक्ति है जो परोक्ष में क्या विद्यमान है या भविष्य में क्या हो सकता है, उसकी संकल्पना, उसकी रूपरेखा तैयार कर सकता है। अगर वह ज्ञान नहीं है हमारे पास, सोच विचार का सामर्थ्य नहीं है, विवेक नहीं है, तो हम कभी पंडित नहीं हो पाएँगे।
सद असद का विवेक नहीं कर पाएँगे, क्योंकि पंडित वही है जो सद असद का विवेक कर सके, सही गलत की पहचान कर सके। पंडित की ये परिभाषा है। तो जो सद असद विवेकवान होगा, जो ज्ञानवान होगा, जो विद्वान होगा, वह नेत्रवान भी होगा। ते एव नेत्रवन्तः आहुः। ते जनाः, ते विद्वांसः नेत्रवन्तः आहुः। येषां पार्श्वे ज्ञानं तृतीयं नेत्रं विद्यते। नो चेत् किं भविष्यति? तस्य कल्पनां केवलं कर्तुं पार्यते, तदपि तत्परिस्थितौ, नो चेत् अन्यत्र। तो फिर अगर वह तृतीय नेत्र नहीं है तो फिर क्या कहेंगे? ज्ञान नहीं है जिसके पास, उसे क्या कहेंगे? तो दूसरी लाइन में इस बात को भी कहा कि अन्येषां वदने ये, ये द्विवचन का प्रयोग है, ये ते चक्षुर्नामनी मते, यत ये यानी, इस प्रकार से यहाँ ये प्रयोग किया गया है क्योंकि विशेषण है नामनी मते, नाम के चक्षु हैं जो प्रत्यक्ष केवल देख पाते हैं। ये प्रत्यक्ष देख पाने वाले दोनों चक्षु, दोनों आंखें नाम मात्र के हैं। क्यों? क्योंकि ये केवल प्रत्यक्ष देख सकते हैं, परोक्ष को देखने का सामर्थ्य इन आंखों के पास नहीं है। तो ज्ञान रहिता नाम अन्येषां जनानां पार्श्वे तेषां वदने, उनके वदन में, यहाँ ध्यान देंगे वदन शब्द जो प्रयोग किया गया है दो प्रकार के शब्द हैं, एक वदन और एक बदन। वकारस्य दंतोष्ठम, यह दंतोष्ठ्यादि जो वकार वाला शब्द है, और प फ ब, यह जो तृतीय बकार है, ब यदि प्रयोग करते हैं तो बदन शब्द होता है और बदन शब्द का अर्थ संपूर्ण शरीर होता है। लेकिन यदि वदन शब्द का प्रयोग किया जाता है तो वह होता है मुख, मुखमंडल। तो मुखमंडल में जो ये दो नेत्र हैं, ये नाम मात्र के चक्षु रह जाएंगे।
यदि ज्ञान का तृतीय नेत्र नहीं है तो अतः हम सबको ज्ञान की प्राप्ति में तत्पर होना चाहिए। हमें सबको अपने तृतीय नेत्र के विकास में संलग्न होना चाहिए। हम सबको यह अभिलाषा रखनी चाहिए और इसके लिए सदा प्रयत्नशील रहना चाहिए कि हम विवेकवान हों, समाज को समझ सकें, इतिहास को जान सकें, भविष्य की संकल्पना कर सकें, सुख दुख को सामान्य रूप से हम व्यवहृत कर सकें। इसके लिए ज्ञानम आवश्यकम, तृतीयम नेत्रम आवश्यकम। चक्षु नाम मात्र के ना रह जाएँ, इसके लिए हमें विद्वान होना चाहिए, विद्यावान होना चाहिए। तदर्थ निरंतर प्रयत्नशील हमें रहना होगा, तभी हम पढ़ लिख करके ज्ञानवान होंगे और तृतीय नेत्रवान भी होंगे, जो हमें जीवन के हर कदम पर, हर मोड़ पर सही दिशा दिखाने में सहायक होगा। ज्ञान ही तो है जो हमें यह बताता है कि किस समय क्या करना है, क्या नहीं करना है। सामाजिक मर्यादाएँ, सामाजिक कर्तव्य और साथ-साथ उन्नत जीवन की शिक्षा हमें तभी प्राप्त होती है जब हम सद सद विवेक से युक्त हो जाएँ, ज्ञान के लिए प्रयत्नशील हो जाएँ। अन्यथा ये जो दो चक्षु हैं ये केवल देखने के काम आएँगे। हमारे सामने पड़ी हुई वस्तु क्या है हम उसे देख सकते हैं। सामने रखा हुआ संगणक टाइप करना, उसमें जो काम होगा वो कैसे होगा, जब तक ज्ञान नहीं है संभव नहीं हो पाएगा। लेकिन उस यंत्र को हम देख सकते हैं, केवल देखने के काम आएँगे, उसका प्रयोग नहीं कर सकते। उसके प्रयोग के लिए हमें ज्ञान की जरूरत होगी और वह ज्ञान ही तीसरा नेत्र है। अतः विद्वान लोग ही चक्षुमान माने गए हैं। जो विद्वान हैं, ज्ञानवान हैं, वो नेत्रवान भी हैं, ऐसा कहा जाता है। अस्तु, आज हम इतना ही पढ़ेंगे। हम सभी नेत्रवान हों, इसके लिए इस तरह के पाठ जरूर पढ़ते रहें और इसके बाद जो शेष बचे श्लोक हैं इनको हम अगली कड़ी में पढ़ेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।